नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल एक्जाम किंग पर एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों स्वागत है मैं आपके लिए लेकर आई हूँ साइंस की टोप 30 कुशन जो बार आपसे एक्जाम में पुछी जा रहे हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब पुछाएगा अगर आपको वडियो पसंद आए तो प्लीज इसको लाइक और शेजरू किजिएगा और जुड़ते हैं अपने फर्स्ट कुशन के साथ आज का आपका फर्स्ट कुशन है किस तत्तव की कमें से घैंगा रोग होता है तो ओप्शन डी आयोधीन होगा आपका राइट आंसर चलेगा नेक्स टेके का सैकिंड आपका डेंगू एक बुखार है जो उत्पन होता है तथा दूसरे मनुश्य में पहुंचता है तो राइट आंसर हो गई हाँ पर आपका उप्शन सी वाइरस और मादा एडिज मच्छर द्वारा सी होगा आपका राइट आंसर चले धर देखेगा पावर ट्रांसफार्मर की कारिया पर नाली का सिध्धान जैस जैस पर आधार आधारी थे दिए दिए पावर ट्रांसफारम की कारिया पर नाली का जो सिध्धान थे वह फेराडे के नियम पर आधारी थे दी रहेगा आपका राइट आंसर चले गार नेक्स देखेगा उस प्रिक्रिया का क्या नाम है जिसमें ग्या सीदे ठोस वस्तु में परवर्तित ह हो जाती है वीं क्या होगा इसका राइट आनसर ऑफशन ए डिपोजिशन आसफ्शन ए होगा आपका राइट आंसर चलेगा नेक्स देखेगा नेक्स है आधुनिक आवरसाणी के पहले वैं दूसरे समू को क्या कहा जाता है तो right answer का option B S block कहा जाता है dear sense B होगा आपका right आँच अच लेगा next देखें यदि लोलक की लंबाई चार गुना की जाए तो लोलक जूलने की समय आउदी क्या होगी dear sense option B दो गुना क्या होगी दो गुना हो जाएगी B रहेगा आपका right आच ले next है यदि आपको dear sense व्यूडियो पसंद आए तो like और share कना मत बूलेगा और पर ते question का answer देने के लिए आपको 5 second का समय दिया जा रहा है dear sense उसके बाद आपको question का answer बता दिया जाएगा चलिए next है आपका रडार सिस्टम में उप्योग की जाने वाली तरंगे कौन सी तरंगे होती है dear sense तो right answer यहाँ पर आपका option A सुक्षम तरंगे होती है रडार सिस्टम में उप्योग की जाने वाली तरंगे सुक्षम तरंगे होती है ए रहेगा आपका right answer चलिएगा next है आपका एक उड़ते हुए चक्के के प्रती सैकेंड घुनन किस से मापी जाती है तो किस से मापी जाती है आपका option D सेंट्रो बोस्कोप option D होगा आपका right answer चलिए next है आपका next देखिएगा सुभय का सूरज इतना गरम नहीं होता जितना दोपेर का होता है सुभय जब हम देखते हैं तो ठंडा मोसम होता है जो दोपेर का समय होता है उसमय घर में बहुत अधिक होती है और इसका क्या रिजन है इसका क्या करा है डिर्शन्स right answer का option D सुभय के समय सूरज की किनों को अंत्रिक्ष में अधिक दूरी त्या करने पड़ती है तो इसलिए जो दोपेर का सूरज होता है वो क्या होता है वो ज़्यादा गरम होता है तो D होगा आपका right answer चलिए next है बेकिंग सोडे का रसाइनिक सूतर क्या होता है option D न, A, H, C, O, 3 D रहीगा आपका right answer चलिए 11 देखेगा टाइफाइड बुखार किसके द्वारा होता है जो टाइफाइड बुखार होता है वो जिवानों के कारण होता है जिसको हम बैक्टेरिया भी बोलते है A रहीगा आपका right answer चलिएगा 12 देखेगा निमिन में कौन सा प्लाजमोडियम परजीवी का वाहक है तो option A मच्छर होगा आपका right answer 13 देखेगा विकासवाद का सिध्धान किसने प्रतिपादित किया विकासवाद का सिध्धान किसने प्रतिपादित किया था option A जर्विन होगा आपका right answer next आपका 14 देखेगा एक वस्तू पर लगाए गए गुर्तवाक्षन बल को क्या कहा जाता है option B वजन कहा जाता है B रहेगा आपका right answer next आपका 15 देखेगा हथेली पर रखने पर नेमिन में से कौन सा तत्व पिंगल जाता है उप्रियुक्त दोनों गैलिलियम और सिजियम दोनों क्या हो जाते है पिंगल जाते है तो C रहेगा आपका right answer चलिए 16 देखेगा आइनिक योगिक के गलनांक और कम्थनांक योगिक के गलनांक और कम्थनांक दोनों क्या होते है A होगा आपका right answer चलिए नेक्स्ट आपका 17 देखेगा बरफ को पिंगलने से बचाने के लिए निमलिक्त में से किसका प्रियोग किया जाता है option B नमक का प्रियोग किया जाता बी होगा आपका right answer चलिए 19 आपका stainless steel क्या है दियोर संस्ट option C मिस्रधातु stainless steel एक मिस्रधातु है C होगा आपका right answer चलिए next आपका लोही की जंग डैस डैस होती है जो लोही की जंग होती है वो रसाइनिक परिकिरिया होती है B रहेगा आपका right answer चलिए 21 देखेगा कांच की सबसे महता पुन घटक क्या है कांच का जो सबसे महता पुन घटक अडिर्शन्स वो क्या है C होगा आपका right चलिए next आपका आवर्त सानी का अविस्कार किस ने किया था आवर्त सानी का अविस्कार अडिर्शन्स दिमित्री मैडलिफ ने क्या था ए होगा आपका right answer चलिए 23 है आपका पिर्थवी की घुन्नन की गती क्या है पिर्थवी की घुन्नन की गती डियर्शंस 8 km by minute option ए होगा आपका right answer चलिए next है आपका 24 देखेगा निरवात में यदि लोहा कागच और पत्थर तीनो को गिरा आजाता तो पिर्थी पहले कों आएगा to right answer ओगे है हम पर आपका D, तीनो साथ आएंगे देखेगा निरवात में यदि लोहा, कागच और पत्थर, तीनो के एक साथ गिरा आजाता तो तो पिर सी पहले कोन आएगा तीनो एक साथ आएंगे डियरसंस दी होगा आपका राइट आंसर चलिए 25 आपका थर्मस फ्लास का आव इसकार के सवग्यानिक नहीं किया था तो राइट आंसर होगा आपका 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 राइट आंसर चलिए 26 आपके लिए बोलो मीटर एक यंतर है जो मापता है क्या मापता है ओप्शन बी उसमें विकीरन बी होगा आपका राइट आंस चले next है आपका 27 देखेगा बरफ के दो टुकडो को आपस में दबाने पर टुकडे आपस में चिपक जाते हैं क्यों चिपक जाते हैं इसका क्या कारण है क्या रीजन है option 1 दाब अधिक होने से बरफ का गल्लांग घट जाता है इसलिए जो बरफ के दो टुकडे हैं जब उनको आपस में दबाने पर वो क्या हो जाते हैं आपस में चिपक जाते हैं दाब अधिक होने से बरफ का गल्लांग घट जाता है इसलिए next है आपका 28 देखेगा उचाई की जगह पर पानी 100 डिग्री सालसेस के नीचे ताप पान पर क्यों उबलता है तो राइट होगा option a वाइं उबलने की बिंदू नीचे आ जाती है ए होगा आपका right आचाई next है आपका चीटी के डंक में कौन सा अमल पाया जाता है चीटी के डंक में फोर्मिक अमल पाया जाता है सी रहेगा आपका right answer चलिए next आपका जंग लगने पर लोहे के भार पर क्या फरक पड़ता है तो क्या फरक पड़ता है जंग लगने पर जो लोहे का भार होता है वो क्या होता है वो बढ़ता है तो B होका आपका right answer तो डिरसंस यह थे आपके विगान के top 30 questions जो बार-बार आप से एक्जाम में पूछी जा रहे हैं तो डिरसंस अगर आपको वोडियो पसंद आया तो प्लीज इसको लाइक हो शेजरू किजीगा अगर आप हमार चैनल पर पहली बार विजिट करें हमार साथ पहली बार जुड़े हैं तो प्ली चैन को सब्सक्राइब लिजिगा और बैल आइकन को जूर से जुरूर प्रैस करें जिगा तो चलिए डिरसंस मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में कुछ और महत्रपून कोशनों के साथ तब तक डिरसंस सभी को जाहिं जाभात वन्ने मातरम आइंड टेक कियर